नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल SuccessPlace में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Reliance के rights issue के बारे में, कंप्लीट डिटेल बताएंगे, कब से ये ओपन हो रहा है, कब ये क्लोज होगा और आप कैसे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और आप कितने दिनों के लिए इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हम डिटेल में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले बता दें, हमारे चैनल पर स्टॉक मार्केट से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज है जिसे देख करके आप स्टॉक मार्केट सीख सकते हैं। तो चैनल पर जाइए और इन सारे वीडियोज़ को देखिए और स्टॉक मार्केट सीखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि इस तरह के वीडियो आगे भी आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बता दें कि Reliance जो rights issue लाया है उसके तहत कुल देख सकते हैं 53,125 करोड़, 53,125 करोड़ कुल इतना का फंड रेज करेगा, जिसके लिए rights issue जो है ओपन होगा अप्लाई करने के लिए 20 मई से 3 जून तक। तो आप इस बीच जो है rights issue के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके पास Reliance का शेयर जो है 12 मई तक आपने खरीद रखा है। तो एक्स rights issue देख सकते हैं 13 मई है, मतलब इससे पहले अगर आपने खरीदा है, मतलब 12 मई तक अगर आपने खरीद रखा है Reliance का शेयर तो आप rights issue के लिए अप्लाई कर सकते हैं। rights issue के लिए अप्लाई करने के लिए जो रेशियो है कि अगर आपके पास 15 शेयर है तो एक शेयर के लिए rights issue के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसका जो प्रीमियम प्राइस होगा 1257 होगा। मतलब अगर आप 15 के मल्टीपल में, जो है 150 शेयर रखते हैं तो 10 शेयर के लिए rights issue के तहत आप अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आपका प्राइस होगा, मतलब जिस प्राइस पर आपको rights issue के तहत शेयर दिया जाएगा वो होगा 1257। वही बात करें the closing price, जो क्लोजिंग प्राइस है RS 1458 rupees 90 पैसा, जो ये हमारा लास्ट ट्रेडिंग डे Reliance का जो क्लोजिंग प्राइस है, जो कि अभी भी जो rights issue का प्राइस है उसे 16% ऊपर है। मतलब अभी आपको 16% के डिस्काउंट पे rights issue के तहत शेयर मिल रहा है। मतलब यही बेनिफिट्स है rights issue के तहत कि आपको 16% के लेस प्राइस पे आपको rights issue के तहत शेयर मिल रहा है। तो अगर आपके पास 15 शेयर है तो एक शेयर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, 30 शेयर है 2 के लिए, 45 है तो 3 शेयर के लिए, 60 है तो 4 शेयर के लिए, 75 है तो 5 शेयर के लिए, इस तरह से rights issue के लिए अप्लाई आप कर सकते हैं। उसके बाद बात करें तो जो Reliance का जो वैल्यूएशन है, जब से फेसबुक का डील हुआ है और विस्टा इक्विटी इन्वेस्टमेंट और जो सिल्वर लेक डील है, ये सारे तीनों के तीनों जो डील है फेसबुक का, विस्टा इक्विटी का और सिल्वर लेक का, इस तीनों डील के बाद Reliance का जो टारगेट है, मतलब Reliance का जो फेयर वैल्यू है डिफरेंट ब्रोकरेज हाउस के द्वारा, वो देख लीजिए कुछ इस प्रकार है। मोतीलाल ओसवाल के अनुसार जो Reliance का stocks है वो 1618 रुपीज़ का टारगेट है। दूसरा एडलवाइज का 1645 का, वही इमका ग्लोबल का 1630 का, एक्सिस कैपिटल का 1780 का। तो देख सकते हैं कुल ये मतलब मिला जुला टारगेट है जो हमारा reliance का जो शेयर है उसका, कि कुल इस तरह का प्राइस अभी reliance का रह सकता है। तो इसलिए आप अगर rights issue के लिए तहत अप्लाई करते हैं तो अभी आपको मात्र 1257 रुपीज़ पर आपको rights issue के तहत शेयर मिलेगा। वहीं आप देखते हैं CLSA इसका जो RS 1770 rupees इसका टारगेट है। वहीं सेंट्रम ब्रोकिंग इसका टारगेट है 1595 रुपीज़। तो ओवरऑल सारे के सारे जो एवरेज रूप से बात करें तो वो 1600 और या उससे एबव है। इस प्राइस तक reliance का स्टॉक पहुंच भी चुका था। तो देखते हैं कुछ ये है हमारा rights issue के तहत जो आप शेयर अप्लाई करते हैं उसका डेट है 20 मई से 3 जून तक। तो 20 मई से 3 जून तक आप reliance के rights issue के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने 12 मई तक reliance का शेयर बाय कर रखा है या पहले से आपके पास शेयर है तो आप reliance के rights issue के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, मतलब आपको सारे इन्फॉर्मेशन इसमें rights issue के तहत मिल गए होंगे। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।